उत्राखन भरती घोटाला मामले में बड़ी चानकरी सामने आई है जहां उत्राखन विधान सभा सचेवाले में सरकारी नौकरी में भरतियों को लेकर सरकार पर आरोप लगाया गया है सूतरों की माने तो सभी भरतियों में हुए घोटालों में नेताओं के रिष्टिदार और अन्य लोगों की गलत तरीके से भड़ती की गई है सीरे शब्दों में कहा जाए तो भड़तियों को लेकर भाई भतीजा बार अपनाया गया है जिसके कारण लोगों में काफी रोश था इस मुद्दे को लेकर उत्राखंड के मुखे मंतरी का एक बड़ा बयान भी सामने आया है आपको बता दे कि सूत्रों के अनुसार सीयम धामी ने नेताओं के रिष्टिदारों और अन्य लोगों की गलत तरीके से हुई भड़ती को देखते हुए उनकी निक्तियों को निरस्ट करने के लिए कहा है उन्होंने विधान सभा अद्दक्ष रित्व खंडूरी से कहा है कि इन निक्तियों को निरस्ट कर दिया जाए वही एक्सपर्ट कमिटी ने अपनी रिपोर्ट आज विधान सभा अद्दक्ष रितु खंडूरी को सौब दी है जिसके पास सियम धामी ने विधान सभा में गलत तरीके से लोगों की हुई भर्तियों को निरस्त करने के निर्देश जारी की है बता दें कि विधान सभा अद्दक्ष रितु खंडूरी ने भर्ति गोटाले के संबन में प्रेस कांफरेंस करते हुए बताया कि समीती ने नियुक्तियां रद करने की सिफारिश की है साथी 2016 से 2022 सक्की कुल 228 तदर्थ नियुक्तियों को रद्द करने का प्रस्ताओ साशन को भेजा गया है वहीं विधान सभा सचिव मुकेश सिंगल की भूमिका को संदे की गिरे में पैते हुए उन्हें ततकाल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है जाच रिपोर्ट मिलने के बाद विधान सभा अध्यक्ष ने साल 2016 की 150 भरतियां साल 2020 की 6 भरतियां और 2021 की 72 तदर्थ भरतियों को निरस्त करने के लिए साशन से कहा है सबसे बड़ी बात ये है कि विधान सभा में 72 लोगों की नियुक्ति में वरत्मान मंतरी और ततकालें विधान सभा अध्यक्ष प्रेमचंद अगरवाल के पियारों की पत्नी और रिष्चिदार को भी नुकरी दी गई थी इतना ही नहीं पूर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक के एक पियारों आलोग शर्मा की पत्नी मिनाक्षी शर्मा ने विधान सभा में नौकरी पाई बिना किसी परिक्षा के पिंक एंट चूस के अधार पर सत्पाल महराज के पियारों राजन रावत भी विधान सभा में नौकरी बिली इसके अलावा रिखा आरेक के पियारों और भाजपा संगटन महरा मंतरी के गरीबी गौरव गर्व को भी विधान सभा में नौकरी बिली भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष और पूर्व केबरेंट मंतरी मदन कौशिक के पियारों आलोक शर्मा की पतनी मिनाख्षी शर्मा को भी नौकरी दी गई कई निताओं के सगे संबंदियों को भी नौकरी मिलने के आरोप हैं उत्रखन से रेजिडेंट एडिटर अपने जैन की विशिष रपोर्ड विधान सभाद देख जी से बूरू में ही अंदरोग किया था कि जो भी विवादित नियुक्तियां हैं भर्तियां हैं उनकी जाँच करवाएं और जाँच करवाने के बार जो भी भर्तियां गलत पाई जाती हैं उनको निरस्ट करने की कारवाई करें मैं विदान सबाद देख जी का धन्यवाद देता हूँ कि जो हमारी सरकार की मानि प्रधान मूतरिंग मोदी जी के नेतुतों में पूरे देश के अंदर निती है पार्दरिस्ता की निती, सुसासन की निती उस पर आगे बढ़ते हूँ आज जी सभी बढ़ते हैं निरस्त करने का जो निमे लिया गया है उसके लिए मैं विदान सबाद देख जी का धन्यवाद करता हूँ जैसे कि आप जानते हैं कि मैंने अपने माध्यूं से अपनी मन्शाप के माध्यूं से अपनी मंचा प्रदेश के सामने रखी थी और ताहा था कि यवाओं को निराश नहीं होना है आज 23 सितम्बर है और ठीक 30 दिन पहले, तीन सितम्बर वो यही पर हम आपने बादचीती थी, तब मैंने यह वादा भी किया था कि जल्द ही मैं आप से दुबारा कुरागात करूं। मैं आप सब को सूचित करना चाहती हूं कि मुझे कल देर राद, विशेड शेकर समिती से जाज रच रच राति हो गई है। और मैं वहां से जब डॉटि तो को कि ख़वर आई कि पूरी रिपोर्ट तयार है। इसलिए वो जए सौपना चाहते हैं। समिती ने यह सहानिया कारकिया है। मैं अप्रिशियेट कर हूँ गी मारे का। तीनों ने लगातार तीस दिन तक दिम्राख मिनली हैं। समिति के साथ पूरी तरह से वो पॉपरेज किया है उनके साथ रही है और जब ही कुछ भी काज़ा उन्होंने मागे हैं तो उन्होंने उसना पुछाएंगे समिति ने सहरानिय कारे किया है और अधारिक अबधी के पूर्व ही रिपोर्ट साथ पूरी रिपोर्ट दो हजार चौदा पेज़ की है लेकिन इसमें सलंगन भी शामिल है जबकि केवल रिपोर्ट ही अंच जो है वो 29 पेज़ के समिति ने विधानसवा सचिवाले के रिकॉर्ड का परिक्षन करने पर यह पाया कि वर्ष 2016 तक वर्ष 2020 तखा वर्ष 2021 में जो तदर्थ नियुक्या की गई उनमें अनिमिन पाइप थी तका इन खट्यों भी विभिन वदों के लिए विधारित नियमों का पालन नहीं हुआ समिति ने विभिन न्यालायों में द्वारा नियम विरुद भर्षियों के संबंद में समय समय पर दिये गए आदेशों का हवाला जेते हुए अपनी रिपोर्ट में यह सिपारिश किये है कि निमलिखित कारणों से नियमों के विरुद की गई इन तदर्थ नियुक्यों को तकाश रभाव से नरस्त कर दिया जाए